2023 में वो दो नाम जिनको लेकर पब्लिक में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन था, लोग दो हिस्सों में डिवाइड हो गए 50-50 एनी गेसेस? पहला नाम संदीप रेड्डी वांगा, काम सीधे साधे शरीफ लोगों को सिनेमा के रास्ते जन्नत दिखाना और इससे चिढ़ने वाले लोगों की आग में घी डाल के उसको और ज़्यादा लंबा जलाना। एनिमल आई और सबकी ज़िंदगी में घुस गई, पसंद हो या फिर नफरत करो, लेकिन फिल्म को इग्नोर करने की हिम्मत किसी के अंदर नहीं थी boss. Result world wide Ranbir Kapoor की फिल्म ने 900 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर डाला और हेटर्स के मुंह पर बड़ा सा ताला लगा दिया। दूसरा नाम prabhas द बाहुबली, जिनके लिए 2023 रोलर कोस्टर की राइड जैसा था, कभी सबसे ऊपर तो कभी एकदम नीचे। आदि पुरुष को जितनी गालियां पड़ी उतना टोटल शायद सारी घटिया मूवीज को एक साथ मिलाकर नहीं पड़ी होंगी। क्रेडिट डायरेक्टर साहब का अजीबोगरीब विजन। लेकिन prabhas हार मानने वालों में से नहीं है और सिर्फ छह महीने बाद वो salaar बन के वापस लौटे, जिसका theatrical experience never seen before था। और अब फाइनली वो न्यूज़ बाहर आई है जो ऊपर वाले दोनों नामों को एक साथ जोड़कर ऐसा कमाल कर सकती है जिसके सामने पूरा इंडियन सिनेमा सर झुकाएगा। बात spirit की हो रही है, जिसको ऑफिशियली डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने पब्लिक के सामने अनाउंस कर दिया है एज अपनी नेक्स्ट फिल्म। एनिमल को मिलने वाली क्रिटिसिज्म में सबसे बड़ा सवाल जो लोग पूछ रहे थे कि फिल्म में रणबीर ने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन पूरे टाइम पुलिस कहाँ थी। और इस सवाल का जवाब देने के लिए संदीप वांगा ने लंबी चौड़ी लाइन नहीं बोली, सिर्फ एक शब्द का इस्तेमाल किया, spirit. यहाँ मिलेगी उनकी पुलिस, वो भी ऐसी जिसके सामने बड़े-बड़े विलन्स भी अभी छोटे बच्चे हैं। एनिमल की सारी शिकायत एक बार में दूर हो जाएंगी। क्लियर वार्निंग देते हुए संदीप वांगा ने बता दिया कि एनिमल को देखकर जो लोग ट्रिगर हो रहे हैं, उनकी फिल्म को नेगेटिव बता रहे हैं, वो prabhas की फिल्म spirit को देखकर और ज्यादा गुस्सा हो जाएंगे। एनिमल के कंपैरिजन में ये फिल्म और ज्यादा इमोशनली हिट करेगी। बिना फिल्टर का सिनेमा बनने वाला है जो सिर्फ एक्शन और थ्रिल नहीं बल्कि साइकोलॉजिकल स्टाइल में पब्लिक के दिमाग पे असर डालेगा। फिल्म का सब्जेक्ट वैसे तो चोर पुलिस का होगा, लेकिन इसका कंटेंट बिल्कुल एनिमल के जैसे रियल लाइफ सिचुएशंस क्रिएट करेगा जिसमें फैमिली ड्रामा को टच किया जाएगा। एनिमल trailer का फर्स्ट सीन याद है जिसने सिर्फ कुछ सेकंड्स में लाखों करोड़ों लोगों के इमोशंस को खींच के बाहर निकाल दिया था। सेम टू सेम वैसे ही पैटर्न पे एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड कहानी तैयार की जाएगी जो ओनली फॉर अडल्ट्स होगी। बच्चों और बच्चे जैसे दिमाग वाले लोगों को दूर रहना पड़ेगा। फिल्म में prabhas का कैरेक्टर एक सिंसियर पुलिस ऑफिसर का होने वाला है जो विक्टिम्स को जस्टिस दिलाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। फिल्म में वॉयलेंस होने वाला है एनिमल के कंपैरिजन में थोड़ा ज्यादा टाइप का, और salaar में prabhas को देखकर आप समझ सकते हो वो इस रोल में किल कर देंगे। संदीप वांगा ने खुद अपडेट देकर बताया है कि फिल्म इसी साल अक्टूबर 2024 में किक स्टार्ट हो जाएगी और 2025 तक थिएटर्स में रिलीज भी हो सकती है। दूसरी गुड न्यूज ये है कि बजट वाइज अगर कंपेयर करोगे तो prabhas की फिल्म एनिमल से काफी बड़ी होने वाली है। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों मूवीज के प्रोड्यूसर सेम टू सेम है और एनिमल की बॉक्स ऑफिस सक्सेस के बाद वांगा साहब पे उनका भरोसा काफी स्ट्रांग है। प्लस तीसरी कमाल की चीज सुनने में ये भी आई है कि संदीप वांगा यूनिवर्स भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, जिसका हिंट खुद दिया है सर जी ने।
रणबीर कपूर ने एक इंटरव्यू में बोला था कि वो prabhas के फैन हैं और चाहते हैं कि spirit फिल्म में उनको भी कोई छोटा मोटा सा रोल मिल जाए। और बॉस, अब जब से ये नए एड शूट की फोटोज मार्केट में घूम रही हैं, रणबीर को इस पुलिस लुक में देखकर सच में मुंह में पानी आ रहा है सबके। जरा इमेजिन करके देखो, इसी लुक में रणबीर कपूर अगर prabhas की फिल्म में एंट्री मार दें, prabhas वर्सेस रणबीर एक ही फ्रेम में इन पुलिस यूनिफॉर्म, गूजबम्प्स। अब sandeep vanga इस बारे में क्या सोचते हैं वो तो बॉस उनको ही पता है, लेकिन एक बात 100% कंफर्म है, spirit इंडियन सिनेमा में बनने वाली आज तक की सबसे बोल्ड फिल्म होगी। prabhas का ऐसा कैरेक्टर आज से पहले कभी नहीं देखा होगा आपने, class plus mass comeback loading. बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.